Education Satguru के डेली जीके क्विज प्रोग्राम में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Daily quiz, mock test, current affairs, question and answer के लिए आप हमारी website www.educationsadguru.com पर भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत कल के अभ्यास प्रश्न के द्वारा करेंगे। कल हमने आपसे अभ्यास प्रश्न में पूछा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए के निम्नलिखित में से कौन से सत्र को संबोधित किया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी पिछहत्तरवें सत्र को। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए के पचहत्तरवें सत्र को संबोधित किया है। उन्होंने कहा है कि भारत के 130 करोड़ से ज़्यादा लोगों की तरफ से भारत को इस बात का बहुत गर्व है कि वो संयुक्त राष्ट्र के संस्थापक देशों में से एक है। चलिए आज का पहला प्रश्न देख लेते हैं कि हाल ही में टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन ने भारत सरकार के खिलाफ कितने करोड़ रुपए का टैक्स केस जीता है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी बीस हज़ार करोड़ रुपए। हाल ही में टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन ने भारत सरकार के खिलाफ बीस हज़ार करोड़ रुपए का टैक्स केस जीत लिया है। सरकार ने फैसले की जानकारी मिलने के बाद कहा है कि वह मध्यस्थता अदालत के फैसले का अध्ययन करेगी और उसके बाद ही आगे की कार्रवाई के बारे में निर्णय लेगी। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि हाल ही में आकाश एजुकेशनल सर्विसेज लिमिटेड यानी ए ई एस एल ने निम्न में से किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी युवराज सिंह। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराने वाले संस्थान आकाश एजुकेशनल सर्विसेज लिमिटेड ने क्रिकेटर युवराज सिंह को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करने की घोषणा की है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि युवराज सिंह कंपनी और इसके विभिन्न ब्रांडों के प्रचार प्रसार में सहायता करेंगे, जिसके अंतर्गत Aakash institute, Aakash IIT JEE, Aakash digital तथा मेरिट नेशन शामिल हैं। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि सुरक्षित पानी और स्वच्छता के लिए विश्व बैंक ने हाल ही में किस देश को 200 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी यानी बांग्लादेश। हाल ही में विश्व बैंक ने देश के ग्रामीण क्षेत्रों में सुरक्षित पानी और स्वच्छता सेवाओं तक पहुंच में सुधार के लिए बांग्लादेश के लिए 200 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि इससे Bangladesh rural water sanitation and hygiene project से 6 लाख लोगों को ग्रामीण इलाकों में स्वच्छ पानी की सुविधा मिल सकेगी। अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस राज्य के शहरी क्षेत्र की परियोजनाओं के लिए एशियाई विकास बैंक ने 570 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी मध्य प्रदेश। हाल ही में एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने घोषणा की है कि उसने राजस्थान और मध्य प्रदेश में शहरी क्षेत्र की परियोजनाओं के लिए दो ऋणों को मंजूरी दी है। बैंक ने राजस्थान के शहरों में पानी की आपूर्ति और स्वच्छता के बुनियादी ढांचे के लिए 300 मिलियन डॉलर और मध्य प्रदेश शहरी सेवा सुधार योजना के लिए 270 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। इसके साथ अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस शहर में हाल ही में सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स को स्थापित करने के लिए आधारशिला रखी गई है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन डी यानी ग्वालियर। हाल ही में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में मध्य प्रदेश के ग्वालियर में सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स की आधारशिला रखी गई। आपको बता दें कि मंत्रिमंडल ने फरवरी 2019 में ग्वालियर में सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स की स्थापना को मंजूरी दी थी। इसके अलावा इस केंद्र की स्थापना के लिए परियोजना की अनुमानित लागत एक सौ सत्तर दशमलव नौ नौ करोड़ रुपए रखी गई है। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि बौद्ध संबंधों को बढ़ावा देने के लिए भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ 15 मिलियन अमेरिकी डॉलर की घोषणा की है।
इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी श्रीलंका। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और श्रीलंका के प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे के बीच पहली बार आभासी शिखर सम्मेलन हाल ही में आयोजित किया गया था। भारत ने श्रीलंका के साथ बौद्ध संबंधों को बढ़ावा देने के लिए 15 मिलियन अमेरिकी डॉलर देने की घोषणा की है। इसके अलावा हिंद महासागर में सुरक्षा को स्थिर करने के लिए भारत ने श्रीलंका के साथ रक्षा साझेदारी का विस्तार करने की भी पुष्टि की है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय महिला क्रिकेट टीम की मुख्य चयनकर्ता के रूप में नियुक्त किया गया है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी नीतू डेविड। हाल ही में भारत की बाएं हाथ की स्पिनर नीतू डेविड को भारतीय क्रिकेट बोर्ड यानी बीसीसीआई के महिलाओं के राष्ट्रीय चयन पैनल का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि उनके साथ चयन समिति में कल्पना वेंकटेश्वर, आरती वैद्य, मिथु मुखर्जी और रेणु मार्गरेट को भी पैनल में जगह मिली है। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व रैबीज दिवस मनाया जाता है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन सी यानी 28 सितंबर को। प्रत्येक वर्ष 28 सितंबर को विश्व भर में विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें कि यह दिवस प्रतिवर्ष 28 सितंबर को ही मनाया जाता है। लोगों को इस बीमारी को लेकर जागरूक करने के मकसद से वर्ष 2007 से इस दिवस को मनाने की शुरुआत हुई थी। चलिए अगला प्रश्न भी देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस ड्राइवर ने हाल ही में F one Russian grand prix 2020 का खिताब जीता है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी यानी वाल्टेरी बोटास। हाल ही में मर्सिडीज टीम के चालक वाल्टेरी बोटास ने फार्मूला वन रूस ग्रांड प्रिक्स 2020 रेस को जीत लिया है। आपको बता दें कि 2020 सीजन की यह उनकी दूसरी जीत है। आपको बता दें कि बोटास के मर्सिडीज टीम साथी और अंक तालिका में शीर्ष पर चल रहे लुइस हैमिल्टन को 10 सेकंड के पेनल्टी के कारण तीसरे स्थान से संतोष करना पड़ा। इसके अलावा रेडबुल के मैक्स वर्स्टापेन दूसरे स्थान पर रहे। चलिए आज के सेशन का अपना आखिरी प्रश्न देख लेते हैं कि परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए यानी 26 सितंबर को। प्रत्येक वर्ष 26 सितंबर को परमाणु हथियारों के पूर्ण उन्मूलन हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य वैश्विक परमाणु हथियार परीक्षणों के प्रभाव के बारे में जन जागरूकता बढ़ाना और सुरक्षित दुनिया को प्राप्त करने के लिए एक कदम के रूप में परमाणु परीक्षणों पर प्रतिबंध लगाने की वकालत करना है। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र ने इस दिवस को मनाने की घोषणा 2013 में की थी और 2014 में पहली बार यह दिवस मनाया गया था। चलिए आज का अभ्यास प्रश्न भी देख लेते हैं कि विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का मेजबान देश निम्नलिखित में से कौन था? Option A Bharat, B Nepal, C चीन या फिर डी रूस। इस अभ्यास प्रश्न का आंसर आप हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। और यदि आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। और यदि अभी हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही के पास हो। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर लगातार बने रहिए और अपनी तैयारी को बेहतर करते रहिए।